Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आशा करता हूँ गाइज आप सभी ठीक होंगे। आज पेपर कंडक्ट हुआ है क्लर्क 839 पोस्टल कोड का, जिसका कि मैं अभी जी जीके सेक्शन डिस्कस करूँगा गाइज। तो इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ईजी है जो पूछा गया, लॉन्गिट्यूडनल एक्सेंट ऑफ एचपी। इसका जो राइट आंसर होगा इसका ए आंसर राइट होगा गाइज। जो सेकंड क्वेश्चन है वो पूछा गया है Paramvir Chakra winner Subedar Sanjay Kumar belongs to which district of Himachal Pradesh. जो संजय कुमार है वो बिलोंग करते हैं बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ Himachal Pradesh से। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है वो पूछा गया है Mani Mahesh Yatra is performed in which district of Himachal Pradesh. जो मणि महेश यात्रा है गाइस वो होती है चंबा डिस्ट्रिक्ट में। उसके बाद जो क्वेश्चन पूछा गया Baba Balaknath fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh. जो बाबा बालकनाथ का जो मंदिर है वो स्थित है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में, तो इसका फेयर भी लगता है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में गाइस। और उससे जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है वो पूछा गया है which place in HP is famous for paragliding. Paragliding जो होती है वो होती है कांगड़ा की बीर बिलिंग में गाइस। और बताना चाहूँगा हिमाचल में पैराग्लाइडिंग एक और जगह स्टार्ट हो गई है, वो है बंदला, बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ Himachal Pradesh में। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है वो पूछा गया Silla peak is located in which mountain range of HP. तो बताना चाहूँगा जो सिल्ला पीक है वो लोकेटेड है किन्नौर में, सिल्ला पीक, और ये पड़ती है जास्कर रेंज में गाइस, तो जास्कर इसका राइट आंसर हो जाएगा। और Rupa valley is located in which district of Himachal Pradesh. जो रूपा वैली है वो है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में गाइस। ये जो है किन्नौर से एक और क्वेश्चन भी पूछता है, बसपा वैली हो गया, उसके बारे में पूछता है बसपा वैली कहाँ पे है, तो वो भी किन्नौर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Brigru lake is located in which district of HP. जो ब्रिगरू लेक है वो लोकेटेड है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में गाइस। और जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Gochi festival is celebrated in which district of HP. तो जो गोची फेस्टिवल है वो मनाया जाता है लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है वो पूछा गया है Kasauli sub division is located in which district of HP. तो बताना चाहूँगा जो एक कसौली सब डिवीजन है ये लोकेटेड है सोलन डिस्ट्रिक्ट में गाइस, क्योंकि जो एक कसौली कसौली जो पड़ता है धर्मपुर के थोड़ा नज़दीक, तो धर्मपुर से चार या पाँच किलोमीटर ऊपर वाली साइड को है गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है first women speaker of HP Vidhan Sabha. जो एचपी विधानसभा की फर्स्ट स्पीकर थी वो थी Vidya Stokes. Next question discuss कर लेते हैं। Sujanpur town was founded by which ruler. जो सुजानपुर टाउन था वो किसके द्वारा फाउंड किया गया था, तो ये फाउंड किया गया था अभय चंद द्वारा गाइस। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो पूछा गया है Samargarh fort is located at which place of HP. जो समरगढ़ कोर्ट है वो स्थित है रोहडू डिस्ट्रिक्ट में गाइस, सॉरी रोहडू में स्थित है गाइस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which lake of HP is popularly known as ice skating playground. तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, इसका राइट आंसर रहेगा नाको लेक, जो कि किन्नौर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Shakti Devi temple is located at which place of Himachal Pradesh. तो Himachal Pradesh में ये जो मंदिर है ये कहाँ पे स्थित है? तो बताना चाहूँगा इसका राइट होगा चतेरी, जो कि चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। और ये जो मंदिर था मेरू बर्मन ने बनाया था, जो कि भरमौर में, भरमौर के राजा थे। देन इसका जो नेक्स्ट आंसर है वो डिस्कस कर लेते हैं गाइस। तो गाइस इसका राइट आंसर होगा फोर्थ में, Mohammad Ghaznavi plundered the Kangra fort in which expenditure. तो फोर्थ में होगा। और जब इसने ये किया था तो ये किया था 1009 में गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which year Sikh army under general Venture was sent to Mandi. इसका जो राइट आंसर रहेगा ये आंसर रहेगा 839 एडी में गाइस। और इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है in which year political conference of the Congress party was organised at the Tal in Sujanpur Tihra. तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ये रहेगा 1927 एडी में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है HP state electricity board was established in which year. तो ये जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड था ये जो एस्टेब्लिश हुआ था 1971 में, 1971 एडी में गाइस। और यहाँ पे पूछा गया career point university is located in which district of HP. तो बताना चाहूँगा जो करियर पॉइंट यूनिवर्सिटी है हमीरपुर में स्थित है गाइस। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगर आपको कोई डाउट है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और बताना चाहूँगा अगर बाकी का भी आपको इसका सॉल्यूशन चाहिए, जैसे इसके और भी सेक्शन हो गए, वो भी मैं प्रोवाइड करूँगा अगर आप डिमांड करते हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, इस वीडियो में इतना ही।